नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूं आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। मैं आपका मतलब शुक्रिया अदा शब्दों में बयान नहीं कर सकता हूं, जो आपने इतना प्यार दिया है मुझे, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हर बार की तरह ये वाली video जो भी है वो फ्री होने वाली है, इसका कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, ना तो आज लिया जाएगा ना दस साल बाद लिया जाएगा। ये लिंक हमेशा ओपन रहेंगे। अगर कुछ दिक्कत हुई तो वो आपके एंड से होगी, मेरे एंड से कोई भी फाइल जो है वो पासवर्ड प्रोटेक्टिव कभी नहीं की जाएगी, कभी लिंक ये डिसेबल नहीं किया जाएगा जब तक ये ईमेल आईडी चल रही है तब तक, ठीक है। मतलब कभी भी ये video पेड नहीं होने वाली है। कुछ लोग हैं यूट्यूब पे जिन्होंने जो नए नए आए थे, उन्होंने कहीं से सीखा था, मुझे पता भी है वो कहाँ से सीख के आए थे ये सब मामला, और उन्होंने बाद में फिर अपने देश को लूटना शुरू कर दिया, अपने लोगों से पैसे लेना शुरू कर दिए। हालांकि मैं आपको बता दूं, उन लोगों ने ये सारा मामला फ्री में उठाया था, ठीक है, और आज भी वो पैसे ले रहे हैं और पेमेंट उठा रहे हैं वहां से, अपने ही लोगों को लूट रहे हैं। वो ईस्ट इंडिया कंपनी से कोई ज्यादा मतलब डिफरेंस नहीं है उनमें। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी यही किया, फर्क सिर्फ इतना है ये ईस्ट इंडिया कंपनी वाले, ये जो अंग्रेज हैं वो यहीं पैदा हुए हैं और अपने ही देश को लूट रहे हैं। इनमें और चोरों में कोई फर्क नहीं है। आप शायद समझ रहे होंगे मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं। वो लोग आते हैं मेरे चैनल पे, मुझे पता है, वो video भी देखते हैं, सब कुछ करते हैं, और <laughs> जैसा आप पूछते हैं लाइक डिसलाइक ये वो लटरम बटन, डिसलाइक वाला बटन भी दबाते हैं। क्यों? उनको दिक्कत है। उनको दिक्कत इसलिए है क्योंकि ये अब फ्री में अवेलेबल क्यों हो रहा है, क्योंकि 500-500 रुपया लेके आपसे वो सॉफ्टवेयर आपको दिए जाते हैं। इस video में मैं सर बता दूं, अगर आप काउंट करोगे ना तो कम से कम आपको मैं बता दूं जितने सॉफ्टवेयर आपको मैं देने वाला हूं, जितने आ, मतलब जो वर्जन है उनके जो सॉफ्टवेयर देने वाला हूं, कम से कम दस, आठ से दस वर्जन है, ठीक है। उनके सबके सॉफ्टवेयर मतलब इसमें एनेबल हो जाएगा, रियर कैमरा और speaker दोनों अनेबल हो जाएंगे। तो पाँच सौ पाँच सौ रुपया लेके भी चलो, अगर आप मान लो हजार आदमी से भी पाँच सौ रुपया लिया होगा उस आदमी ने, तो आप कैलकुलेट करके देखना कितने पैसे उसने लिए। और हजार नहीं यार, कई हजारों में लोग उसके पास गए हैं, क्योंकि <laughs> अब क्या बताऊं मैं, नाम तो मैं बता नहीं सकता हूं, मेरे से तो डबल उनके सब्सक्राइबर हैं। तो अगर उतने में से अगर आदमियों ने अगर सॉफ्टवेयर खरीदा है तो वो इस वक्त आराम से लाखों कमा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अब प्रॉब्लम यही है, वो ईस्ट इंडिया कंपनी से कोई अलग नहीं है, वो एक ही मामला है उनका, सेम ही है वो। तो हर बार की तरह ये video फ्री ही रहेगी और सारी उम्र फ्री रहेगी, इसकी आप परवाह मत करना बिल्कुल भी। तो हर बार की तरह इस बार मैं आपको बता देता हूं मैं, अगर आप भारत के वीर वेबसाइट पे जाके वहां पे अगर आप कुछ डोनेट कर सकते हैं, हमारे जो सोल्जर्स हैं, जो मार्टियर हैं, जो शहीद हो चुके हैं, उनकी फैमिलीज को मदद अगर आप पहुंचा सकते हैं, उस वेबसाइट पे डायरेक्ट जाके आप जो जितने भी पैसे डोनेट करते हैं, दस रुपये से लेके आप कितना भी वहां पे डोनेट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है वहां पे। तो वो डायरेक्ट उनकी फैमिली जो होती है उनके अकाउंट में जाता है। और ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इसकी अवेयरनेस आपको भी करनी है, आपको भी इसको मतलब अवेयरनेस जो है लोगों तक पहुंचाना है इस चीज़ को।
आप मंथली दस दस रुपये कर दो, जरूरी नहीं है कि पाँच सौ इसी बार कर देना है। आप पाँच सौ रुपये का अगर टारगेट लेके चले हो, मंथली दस रुपये उसमें डोनेट कर दो, आपको बहुत खुशी मिलेगी, बहुत सुकून मिलेगा। आपको लगेगा कि मैंने यार चलो अच्छा काम तो आप लोग करते ही हैं, ठीक है, एक और अच्छा काम आपकी जो लिस्ट है उसमें जुड़ जाएगा। मेरे को ये फायदा होगा कि मुझे ये लगेगा कि मेरे माध्यम से कुछ वहां पे डोनेशन वहां पे चली गई, ठीक है। तो ये काम आप प्लीज अगर आपसे हो पाएगा तो करना, अगर ये नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, जो भी गरीब बच्चा आपको दिखता है उसकी एजुकेशन के लिए आपको एक पेंसिल, कॉपी, किताब खरीद के दे सकते हैं। किसी गरीब को आप एजुकेशन प्रोवाइड कीजिए सर, एजुकेशन इज मतलब सबसे अच्छा दान है, बोलते हैं विद्यादानम महादानम, ठीक है। तो सबसे अच्छा दान है विद्यादान कीजिए किसी को, पेंसिल, कॉपी, रबड़ जो भी आप दे सकते हैं वो प्रोवाइड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। किसी को एम्प्लॉयमेंट अगर प्रोवाइड कर सकते हैं तो वो कीजिए। जितने भी अच्छे काम आपसे हो सकते हैं आप करिए सर, बहुत अच्छा लगता है, मतलब जीवन में बड़ी खुशी आती है। जितनी भी नेगेटिविटी है ना हमारे जीवन में वो सब दूर रहती है हमसे। तो काइंडली ये जरूर कीजिएगा, मेरी आपसे आशा रहेगी, उम्मीद रहेगी। आज हम बात करने वाले हैं जो हमारा मीडिया नैव है, इसमें अपने को रियर कैमरा और रियर speaker जो है वो दोनों कैसे एक्टिवेट करने हैं। 4.0 पॉइंट समथिंग जो था, मतलब 4.0.1 से लेके 4.0.7 तक मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको। उसके बाद में 4.0.1 टू 4.0.7 से 7.0.5MD में कैसे आना है मैं वो भी बता चुका हूं आपको पिछली वीडियोस में, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा मैं, अगर आप नए हैं चैनल पे तो। पर आज हम बात करने वाले हैं जो नए वर्जन है हमारे। नए वर्जन में अगर कहूं तो सर टू सीरीज के कोड मेरे पास नहीं है टू सीरीज के बारे में, क्योंकि वो बिल्कुल नया अभी वर्जन है और मतलब ये समझ लो कि फेसलिफ्ट वाला जो मॉडल है उनके बारे में मैं नहीं बता पाऊंगा। रीज़न ये है कि मैं भी एक ऑनर हूँ सर कार का, मैं कोई टेक्नीशियन वगैरह नहीं हूँ रेनो वगैरह में, या मेरे पास कोई कार अभी एक्सेसिबल भी नहीं है और कोई जो एक्सपेरिमेंट के लिए मुझे दे पाए अपनी गाड़ी। मतलब मेरा कहने का ये है कि सेवन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेके और वन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट थर्टीन तक, यहाँ तक आपको मैं सारे कोड दे दूंगा, ठीक है, जितने भी वर्जन इसके बीच में आते हैं सेवन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेके वन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट थर्टीन तक, थर्टीन पॉइंट थ्री तक, लास्ट शायद थर्टीन पॉइंट थ्री था, वहां तक आपको मैं सारे कोड दे दूंगा। उसके आगे के कोड सर काइंडली मेरे से मत मांगिएगा क्योंकि मेरे पास है भी नहीं और मैं दे भी नहीं पाऊंगा, मेरे पास लिमिटेशंस है बहुत सारी, है ना। तो कोड क्या है मैं बता देता हूं आपको, धीरे धीरे सब बता दूंगा। पर यहाँ पे साथ साथ मैं आपको एक चीज बताता चलूं कि जिन लोगों का जो सिस्टम का वर्जन है वो अगर 4.0.1 से लेके 4.0.7 तक है और वो उन्होंने अपग्रेड किया है 7.0.5MD में, अगर उनकी गाड़ी में, हालांकि कोड तो चलेंगे, मतलब जो कोड आपको दूंगा वो एक्टिवेट होंगे, आपका टेस्ट मोड भी खुलेगा, सब कुछ होगा। अगर आपकी सेटिंग सेव नहीं होती है इस तरीके से, तब आपको वापस डाउनग्रेड करना पड़ेगा और उसी video में जाना पड़ेगा जिस video में आपको मैंने, मतलब इससे जस्ट एक पीछे वाली जो video है जिसमें आपको बताया था मैंने 4.0.6 में कैसे एक्टिवेट करते हैं, उस video के थ्रू ही आपको अपना कैमरा और speaker दोनों एक्टिवेट करने पड़ेंगे। रीज़न ये है कई बार इसमें डीएसआई कॉन्फ़िगरेशन जो है वो सेव नहीं हो पाती हैं, क्योंकि ये जो वर्जन है अपना, ठीक है 7.0.5 MD जो अपना वर्जन है, ये हैक वर्जन है, ठीक है, ये ऑफिशियल अपडेट कोई भी नहीं है, इसलिए इसमें कॉन्फ़िगरेशन कई बार सेव नहीं होती हैं। तो अगर नहीं होती है सेव, तब आपको वापस वहीं डाउनग्रेड करना पड़ेगा। उसकी मैं आपको video डाल दूंगा कि 7.0.5 MD से वापस कैसे जाते हैं अपने ओरिजिनल वर्जन में, वो भी आपको video बता दूंगा। 4.0.3 से 4.06 में कैसे आना है वो भी आपको बता दूंगा। उसके बाद में जो video प्लेयर है अपना, video प्लेयर को हटाना कैसे है उसका भी तरीका देखूंगा मैं, अगर आपको बता पाऊँ तो उसकी भी video बना दूंगा मैं। कुछ लोगों को video प्लेयर नहीं चाहिए तो ये सारी चीज़ें बता दूंगा। तो सर काइंडली कंफ्यूज मत होइएगा। अगर आपका ये वर्जन है, इसमें आपने अपग्रेड किया है और अगर आपने कैमरा एक्टिवेट नहीं किया है, अगर इससे नहीं हो पा रहा है, तब आपको 4.0.6 में वापस जाना पड़ेगा। उसका मैं आपको video पक्का बना दूंगा, राइट। पर सबसे पहले जो लोग नए हैं, जिनको पता नहीं है कि अपना सिस्टम का वर्जन कैसे चेक करना है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी comments आए थे, तो मैं आपको बता देता हूं सर, आपको सेटिंग्स में जाना है यहाँ पे, ठीक है। जैसे आप मीडिया नैव ऑन करेंगे ना अपना, तो ऐसी स्क्रीन आपके सामने आएगी, उसमें ये बटन दिखाई देगा सेटिंग्स का। सेटिंग्स में जाएंगे आप तो इसमें जब आप खोलोगे तो ऐसा दिखाई देगा, language, clock, units, factory settings, navigation करके। तो इसको नीचे को दबाएंगे तब आपका यहाँ पे सिस्टम वर्जन लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो इस सिस्टम वर्जन पे जब आप क्लिक करेंगे तब आपका यहाँ पे वर्जन डिस्प्ले हो जाएगा। जैसे अभी मेरा करंट वर्जन है 7.0.5 MD, तो आपका यहाँ पे लिखा आएगा, ठीक है, 9.1.2, 1.0.13 ऐसे करके नंबर लिखे आएंगे, वो आपका सिस्टम वर्जन है। तो सबसे पहले तो आपको ये फाइंड आउट करना है कि आपका सिस्टम वर्जन है कौन सा, कि मतलब ये video आपके लिए है भी या नहीं है, ठीक है। तो ये video बनी है 7.0.5 से लेके 1.0.13 तक जितने भी बीच में मीडिया नैव अपडेट्स हैं उन सब के लिए। तो अब बात करते हैं जैसे कि आपको कोड्स की जरूरत पड़ेगी कहाँ पे, और एक आपको फाइल भी दूंगा साथ में, एक फाइल भी आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी, वो भी आपको मैं बता दूंगा। तो पहले इसका इस्तेमाल करना सीख लेते हैं कि इस्तेमाल करेंगे कैसे, ठीक है। जब भी आप अपना मीडिया नैव ऑन करेंगे, ठीक है, जिस टाइम पे ऑन करेंगे तो ऑन करने पे आपको ऐसी स्क्रीन दिखाई देगी। उसके बाद में आपको सेटिंग्स पे जाना है, सेटिंग्स पे जाके सिस्टम वर्जन पे क्लिक करना है, ठीक है। ऐसी स्क्रीन दिखाई देगी, यहाँ से नीचे आएंगे, सिस्टम वर्जन पे क्लिक करेंगे। अब जिस पैटर्न में मैं आपको यहाँ पे क्लिक करना बताऊंगा उसी पैटर्न में आपको क्लिक करना है, ठीक है, सेम पैटर्न में और सेम जगह पे। तो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, ये सेंटर में और लास्ट वाला यहाँ पे, ठीक है। तो आपका ऐसे टेस्ट मोड वाली स्क्रीन खुल जाएगी, राइट। एक बार दोबारा सीक्वेंस दिखा देता हूं मैं। बैक का बटन प्रेस करेंगे, देखो एक दो तीन चार पांच, यहीं पे करना है, ठीक है। एक दो तीन चार और पांच, ठीक है। ये प्रेस करेंगे तो आपका टेस्ट मोड वाला स्क्रीन खुल जाएगा। इसमें आपका मीडिया नैव का पासवर्ड नहीं काम करेगा, वो गलत दिखाएगा। हर जितने भी आपके सॉफ्टवेयर के वर्जन हैं उनके सबके अलग कोड हैं। वो सारे कोड मैं आपको बता दूँगा कौन से कौन से हैं, पर आप पहले सीक्वेंस सीख लीजिए किस सीक्वेंस में डालना है। अभी मेरा वर्जन आपने देखा था 7.0.5 था, हालाँकि ओरिजिनल वर्जन जो है ये 4.0.6 है। तो 7.0.5 जिनके पास में भी है, ठीक है, मतलब मेरा कहने का है कि 5.0.1 से लेके, दोबारा सुन लीजिएगा, 5.0.1 से लेके 8.0.5 तक जितने भी सिस्टम हैं उन सब में यही कोड डलेंगे जो अभी मैं डाल रहा हूं इस पे, ठीक है। तो आपका चाहे 6.0 समथिंग हो, 7.0 समथिंग हो, मतलब 5.0.1 से लेके 8.0.5 तक तो codes will remain same, right. So मैं आपको दिखा देता हूं, पहले जो फर्स्ट कोड है वो हम डालेंगे 0362, 0362, ये कोड डाला, उसके बाद में ओके प्रेस करेंगे और बैक स्पेस दबा देंगे, ठीक है। और इसके बाद में कोड डालेंगे हम दूसरे वाला, वो है 3748, 3748, ये प्रेस करेंगे और ओके कर देंगे। तो आपकी स्क्रीन यहां पे कुछ ऐसी खुल जाएगी, राइट। ध्यान से देखना सर, बाद में फिर comments आते हैं कुछ अजीब से, यार मुझे उनका जवाब देना है यार बड़ा मुश्किल हो जाता है, मैं सच बताऊं तो, क्योंकि एक एक चीज मैं ध्यान से समझाता हूं, तो इतना भी आप नहीं कर पाओगे यार। तो फिर अगर सॉफ्टवेयर वाला अगर आपको फंडा पता नहीं है सर, मैं पहले बता देता हूं, एक चीज याद रखना, ये जो सॉफ्टवेयर वाला फंडा है अगर आपको नहीं करना आता है तो काइंडली मत कीजिएगा। उसका रीजन ये है कि अगर ये सिस्टम खराब हो गया, nobody is going to take the blame, कोई ब्लेम लेने के लिए तैयार नहीं होगा, कंपनी वारंटी भी नहीं देगी उसकी, ठीक है। तो आपको अपनी गाड़ी में करना क्या है, जितने भी कोड मैं लिस्ट करूँगा अभी सारी, मतलब जितनी भी गाड़ियाँ हैं, मतलब जितने वर्जन हैं 1.0.13 तक, उन सबके दो कोड बताऊँगा। पहले वाला कोड आपको वैसे ही डालना जैसे मैंने बताया था, उसको ओके प्रेस करना है, फिर बैक स्पेस कर देना है, बैक स्पेस करने के बाद में फिर दूसरा कोड डालना है, ओके दबा देना है, ठीक है। ओके दबाने के बाद में ऐसी स्क्रीन अगर आपकी गाड़ी पे खुल रही है तो वो कोड आप ही की गाड़ी का है, ठीक है, और ये खुल चुका है, तब ये video आपके काम की है। अगर ये स्क्रीन नहीं खुल रही है ऐसी, तब ये आपकी video काम की नहीं है, क्योंकि हमको जाना है एम आई कॉम टेस्ट में। आप नॉर्मल कोड डाल दोगे, कोड डालने के बाद में ऐसी स्क्रीन खुलेगी, पर ये एम आई कॉम टेस्ट जो है उसको आप प्रेस करेंगे तो कुछ खुलेगा नहीं, ठीक है, नथिंग will open. अभी देखो प्रेस कर रहा हूं इस पे मैं, कुछ नहीं खुल रहा है। तो पहले तो आपको सिर्फ ये कोड डाल के देख लेने हैं, कोई पेन ड्राइव वेन ड्राइव पहले यूज नहीं करनी है। उसका रीजन ये है, पेन ड्राइव यूज करोगे बेमतलब का कोई सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा, उसमें कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको देखना है कि ये स्क्रीन खुल रही है कि नहीं खुल रही है, एम आई कॉम मैनेजर वर्जन जो भी आपका रहेगा वो खुल रहा है कि नहीं खुल रहा है। अगर तो खुल रहा है वेल एंड गुड, तब आपको दूसरे स्टेप पे जाना है। तो अभी मैं बैक बटन प्रेस कर देता हूं, ठीक है, इतना काम हमारा हो चुका है।
और सिस्टम में दोबारा ऑन कर देता हूँ यहाँ पे जाके। अब आपको क्या करना है, जब आपकी स्क्रीन खुल चुकी है ऐसे, तब आप कंफर्म हो चुके हैं कि ये कोड आपके लिए है और एम आई कॉम में आप आराम से जा सकते हैं। फिर आपको जो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं वहाँ पे फ़ाइल डाउनलोड करनी है। पर याद रखिएगा, ध्यान से सुनना सर, बाद में कांड मत करना और फिर मुझे बड़ा दुख लगता है यार। मुझे ऐसा लगता है कि आप वीडियो पूरी देखते नहीं हो और फिर मतलब सब कमेंट में ही पूछना है तो फिर वीडियो किस लिए बनानी है यार, है ना? ऐसे ही काम कर देंगे। तो ध्यान से प्लीज़ सुनिएगा, क्योंकि बाद में फिर लंबे लंबे कमेंटों का यार रिप्लाई करना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बहुत ऐसा ना दुख सा लगता है और एक के साथ नहीं होता है, आठ दस कमेंट एक ही तरह के आते हैं। तो मुझे ऐसा भी लगता है यार, मैं सर काइंडली आप पीछे वाला कमेंट पढ़ लेते हैं यार किसी का, है ना? अगर मैं जवाब नहीं दूँ तो आप फिर रूठ जाओगे, <laughs> वो भी गड़बड़ वाला काम हो जाएगा। तो ध्यान से सुनना प्लीज़। डिस्क्रिप्शन में आपको दो तरह की फाइलें मिलेंगी, दो लिंक मिलेंगे, ठीक है? एक होगा जिसपे मैंने लिखा होगा ओल्डर वर्जन और एक होगा जिसपे मैंने लिखा होगा न्यूअर वर्जन, ठीक है, जो दूसरे वाली फ़ाइल होगी न्यू वर्जन। तो जो ओल्ड वर्जन है आपका, ओल्ड वर्जन वाली फ़ाइल किसको डाउनलोड करनी है? जो भी, जिसका भी वर्जन 5.0.1 से लेके 8.0.5 तक है। I repeat, all the versions from 5.0.1 to 8.0.5 have to download the older version file, right? आपको पुराने वाले वर्जन की फ़ाइल डाउनलोड करनी है। और जिनका भी वर्जन इसके बाद में, मतलब मेरा कहने का है 9.1.1, मतलब नाइन, नाइन सीरीज वाली जो भी है, उससे ऊपर के जो भी वर्जन है उनको फ़ाइल डाउनलोड करनी है न्यूअर वर्जन वाली, दो वाली, ठीक है। तो मतलब दो भागों में बांट रखा है इसको, एक 5.0.1 से लेके 8.0.5 तक, right, 5.0.1 to 8.0.5 and 9.1.1 to till 1.00 something something, right. तो ये दो फाइलें हैं। तो जो भी आपका वर्जन जिस भी कैटेगरी में आएगा उस कैटेगरी की ही फ़ाइल डाउनलोड आपको करनी है, दोनों मत करना, नहीं तो कांड हो जाएगा, राइट। दोनों में डिफरेंस है। तो जब आप अपने जो वर्जन है उसकी फाइल आप डाउनलोड कर लेंगे, डाउनलोड करने के बाद में आपको एक पेन ड्राइव चाहिए, मिनिमम कैपेसिटी उसकी जो है वो चार जीबी होनी चाहिए, ठीक है। जैसे पिछली वीडियोस में आपको बताया था कैमरा एक्टिवेशन वाली में, उसी तरह वो पेन ड्राइव आपको फैट थर्टी टू फॉर्मेट में फॉर्मेट करना है। फैट थर्टी टू जो उसका रहेगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग रहती है, उसी में आपको फॉर्मेट करना है। फॉर्मेटेड पेन ड्राइव में जो आप डाउनलोड करोगे, जो भी लिंक आप डाउनलोड करोगे, लिंक डाउनलोड करने के बाद में जो फाइल रहेगी, जिप फाइल रहेगी, उसको आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। विन आर ए आर जो है उससे ही एक्सट्रैक्ट हो पाती है। कुछ लोग हैं जिनकी फाइल एक्सट्रैक्ट नहीं हो रही थी, तो आपको अपना सॉफ्टवेयर वर्जन जो अपग्रेड करना पड़ेगा, मतलब कंप्यूटर का, इसका नहीं, ठीक है। तो आपको वो फाइल एक्सट्रैक्ट करनी है। फाइल का जो लास्ट में जो उसका नेम रहेगा वो डॉट I N I रहेगा। वो फाइल को आपको उठा के आपके पेन ड्राइव में डाल लेना है, फिर उसके बाद में अगला प्रोसेस शुरू होगा, राइट।
अब क्या करना है, आपका पेन ड्राइव जो है रेडी हो चुका है, फाइल इसमें आ चुकी है, I N I file. आपको पेन ड्राइव सिंपली, सिस्टम मेरा ऑन ही है, कोई दिक्कत नहीं है, पेन ड्राइव आपको लगा देनी है सिस्टम में, ठीक है। सिस्टम में लगाने के बाद में वेट करना है। No no media file found in use भी दिखा रहा है, ओके प्रेस कर देना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको जाना है दोबारा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाके सिस्टम वर्जन पे क्लिक करना है। उसी सीक्वेंस में आपको प्रेस करने हैं button one two three four and five, right. Test mode खुलेगा। अब आपको अपने वर्जन वाला कोड डालना है। सबके कोड जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं लिख भी दूंगा ताकि आपको आसानी रहे। तो अपनी कैटेगरी वाला कोड डालना है जो आपने पहले डाला था उसी तरह से, राइट। जैसे अभी हम बात कर रहे हैं 5.0.1 से लेके 8.0.5 तक के वर्जनों की, तो उनमें सब में कोड यही रहेगा जो मैं अभी डाल रहा हूं, ठीक है। सेम कोड रहेंगे आपके। पहला कोड रहेगा zero three six two, zero three six two, okay, backspace. कई बार ये गलत भी बताता है, ठीक है, तो घबराना नहीं है आपको। और दूसरा कोड है three seven four eight, okay press किया, ये देखो इनकरेक्ट पास की आ गया ना, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से दोबारा इसको खोलना है, एक दो तीन चार और पांच, ठीक है, zero three six two first वाला, okay, backspace, three seven four eight, अभी खुल गया देखो। तो कोई दिक्कत नहीं, अगर गलत बताएगा तो दोबारा उसमें डालना है, कोई परेशान नहीं होना, सेम कोड डालने हैं आपको, कई बार बताता है मतलब इनकरेक्ट पास की करके। अब आप यहां पे एम आई कॉम टेस्ट में आराम से जा सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आपका वर्जन रहेगा, आपका एम आई कॉम टेस्ट ऐसे खुल जाएगा। इसमें सर याद रखिएगा हमेशा ये क्लियर वर्जन जो है ना, इसको कभी मत दबाना, ये आपका एकदम डाटा जो है वो ब्लैंक कर देगा, ठीक है, मतलब पूरा एकदम मामला खराब कर देगा। Never press this button, right. और if you want to save something, अगर आप कुछ सेव करना चाहते हैं सेटिंग्स को, then you have to press DSI configuration, तब आपको डीएसआई कॉन्फ़िगरेशन प्रेस करना पड़ेगा लाइट, ठीक है, on the top left hand corner. If you want to save something, अगर कुछ सेव करना है setting, then DSI configuration and never press clear version, कभी भी ये प्रेस नहीं करना क्लियर वर्जन, ये याद रखना सर मेरी बात, ठीक है। अभी मैं आपको बता देता हूं इस पूरे मामले में आपके काम की चीज है क्या, ठीक है। कुछ लोग सर इको मोड के पीछे पड़े रहते हैं, मैं सर बता दूं इको मोड के लिए आपको हार्डवेयर भी चाहिए जो आपकी गाड़ी में लगा होना चाहिए। तो इको मोड ये है, डीएक्टिव है इस वक्त में, अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो कई बार वो दिखाता है, इको मोड दिखाता है, डिस्प्ले करता है, पर उसका कुछ खास फायदा वायदा रहता नहीं है। मेरे को वो डाटे पे ना वो सारा डाउट ही लगता है उस पर। और टेम्परेचर वाला जो सिस्टम है, टेम्परेचर का भी सेंसर तो लगा है, पर हमारे टेम्परेचर को तो सेंसर तो कूलेंट टेम्परेचर सेंसर है, तो एसी से कोई लेना देना इसका है नहीं यार, ठीक है। जहां तक मैं बता रहा हूँ, क्योंकि क्विड में जितने सेंसर हैं उनकी सबकी मेरे को जानकारी है कि कौन से कौन से सेंसर लगे हैं। तो टेम्परेचर सेंसर आपका लगा है खाली ECT, engine coolant temperature sensor लगा है।
अब एसी का कैसे बताता है मुझे आइडिया नहीं है यार इस चीज़ का, मतलब मैं समझ नहीं पाया हूँ ये सब चीज़ें। पर मेरे काम की चीज़ और आपके काम की चीज़ जो अभी तक है, जो नॉर्मल काम की चीज़ है, वो है आपका रियर व्यू कैमरा आपको ऑन करना है और आपको speaker ऑन करने हैं। पीछे के मतलब चारों speaker आपको ऑन करने हैं और rear rear view camera on करना है। तो उसके लिए आपके सिर्फ दो ही बटन काम आने वाले हैं। वो है एक तो ये आरवीसी ऑफ लिखा है ना, आरवीसी का मतलब है रियर व्यू कैमरा, ठीक है। ये वाला बटन जो है आरवीसी, इसका मतलब है रियर व्यू कैमरा। तो ये अभी ऑफ पड़ा है, इसको प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो गया, ठीक है। और ये speaker ऑन है अभी, ठीक है। तो इसको प्रेस करेंगे speaker ऑफ, फिर दोबारा प्रेस करेंगे speaker ऑन। तो मतलब आपको प्रेस करना है इसको इस तरह से कि आरवीसी आपका ऑन हो जाए और एसपीकेआर जहां पे लिखा होगा वो भी आपका ऑन हो जाए। दोनों आपकी डिस्प्ले यहाँ पे ऑन हो चुकी है, ठीक है। अगर आरवीसी दोनों अपना ऑन हो चुका है तब यहाँ पे अब मैं डीएसआई कॉन्फ़िगरेशन वाला बटन दबा दूंगा, ठीक है। ये सिस्टम मेरा ऑफ होगा, ऑफ होने के बाद में अपने आप ऑन हो जाएगा, ठीक है। ये बटन आपको एक ही बार में प्रेस करना है। तो ये फिर से सिस्टम आपका ऑन होगा, मतलब आपकी कॉन्फ़िगरेशन जो है वो सेव हो रही है। सर देखो, जिसका हो पाया उसका हो पाया, जिसका नहीं हो पाएगा काइंडली परेशान मत करना यार प्लीज, है ना, क्योंकि अब मैं यहाँ बैठ के आपको नहीं बता सकता वहां पे क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो ये अभी कॉन्फ़िगरेशन सेव हो रही है, सेव होने के बाद में ही आपको पेन ड्राइव निकालना है। अभी तक मैंने पेन ड्राइव निकाला नहीं है अपना, ठीक है। तो ये सारा मामला ऐसे आएगा, मतलब लोगो आएगा, लोगो आने के बाद में फिर दोबारा जो है आपका सिस्टम ओपन हो जाएगा। तो ये सिस्टम अभी जैसे ओपन हो गया है तब आप चेक कर सकते हैं आपकी जो सेटिंग्स हैं वो सेव हो गई होंगी। तो सेटिंग्स पे प्रेस करेंगे और इसमें जैसे रियर व्यू कैमरा है ये ऑन है, ऑन ऑफ का आप कर सकते हैं आराम से। और जो ऑडियो है इसमें बैलेंस फेड है, इसमें चारों speaker यहाँ पे आराम से ऑन है। तो अगर हो पाया तो वेल एंड गुड, ठीक है, तुक्का लग गया अपना तो बल्ले बल्ले है, नहीं लगा तो यार पाँच सौ पाँच सौ रुपये तो आप लोग पे कर ही रहे हैं उस साइड पे जाके, ठीक है। तो देखते हैं क्या बनता है। बाकी सारे जितने भी सिस्टम्स के कोड हैं, जितने भी सिस्टम हैं उनके जो कोड्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेबल टाइप का बना के दे दूंगा। पहले में फर्स्ट वाला कोड रहेगा, सामने में दूसरे वाला कोड रहेगा, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। तो इस तरीके से आप आराम से कर सकते हैं, इसका कोई नुकसान नुकसान नहीं है। हाँ, वारंटी का इशू रहता है यार, अब सर्विस सेंटर वाले तो नखरे करते ही करते हैं, ठीक है, पर वो आपके ऊपर है, आप रिस्क लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है। तो जब मेरा सारा सिस्टम ऑन हो जाएगा, ठीक है, जब सब कुछ मैं देख लूंगा हाँ भाई सब सही चल रहा है मेरा, ठीक है, तब आपको सिस्टम अपना ऑफ करना है। ऑफ करने के बाद में अपना पेन ड्राइव निकाल लेना है, ठीक है। तो पेन ड्राइव मेरा बाहर आ गया, अब मेरा सिस्टम जो है रेडी टू वर्क है, अभी कोई दिक्कत इसमें नहीं होने वाली।